बिहार के दोनों डिप्टिस सीयम का दिल्ली दौरा है और दोनों डिप्टिस सीयम ने अमित शाह से मुलाकात की है समराट चौधरी और विजह सिनहार से मुलाकात हुई है बिहार में कैबनेट विस्तार को ले करके चर्चा की गई है और ये तस्वीर आप देख रहे हैं यहाँ पर अमित्षा से मुलाकात की गई समराग चोधरी के दौरा इसके साथ ही विजय सिन्हा ने भी ये मुलाकात की है दोनों ही बिहार के नेट डिपिसीयम के तौर पर पदबार करहन किया और इसके बाद आज अमित्षा से ये मुलाकात की तस्वीर सामने आई है वहीं चर्चा ये है कि बिहार में कैबनेट विस्तार को ले करके अमित्षा से ये चर्चा की गई है दोनों टिप्टी सीयम दिल्ली पहुचे और अमित्शा से मुलाकात की है समराथ चौधरी और विजय सिन्हा जोके बिहार के डिप्टी सीयम है उन्होंने अमित्शा से ये मुलाकात की और खबर ये के बिहार के कैबिनिट विस्तार को ले करके चर्चा हुई है बिहार के दोनों डिप्टी सीम समराच चौधरी और विजय सिन्हा ने आज रच्छामंतरी राजनाथ सिंग से मुलाकात की है राजनाथ सिंग से मुलाकात के बाद समराच चौधरी और विजय सिन्हा ने कहा बिहार में NDA की सरकार बनने के बाद मार्गदर्शन लेने के लिए आए हुए थे और बिहार में साथ निश्य पार्टू में बिहार की जनता से जो वादा किया था उन वादों को पूरा करने के लिए काम करेंगे ये बात समराच चोधरी के और से कही गई है तो टिप्टेस सीम ने अपनी बात को रखा है लाजनाज जी ने मागदर्शन दिया है पाटीक संगटन से लेकर बिहार में कैसे विकास को आगे बढ़ाया जा सकता है सब्सक्राइब मागदर्शन दिया है कि विहार के विकास के जो कमिटमेंट हमारे थे साथ निशे 2 के 2020 का उसको पूरा कराना है पहले वाले मेनिस्टर्स रिपीट होंगी जो पहले कैबिनेट में थे ये तो पार्टी बाद में तैक करेंगे करेंगे